हेलो दोस्तों, नमस्कार। English Study Platform में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे class 10th की बुक First Flight का तीसरा चैप्टर two Stories about flying. दोस्तों, जैसा कि आपको मालूम है कि यह चैप्टर दो पार्ट में डिवाइड है। पहला है His First Flight and second part है ब्लैक एरोप्लेन। तो आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे His First Flight, जिसको लिखा है Liam O Flaherty. सबसे पहले हम इसकी समरी देख लेते हैं। यह कहानी His First Flight Liam O Flaherty द्वारा लिखी गई एक युवा Seagull पर आधारित है, जो अपनी पहली उड़ान भरने में डरता था, क्योंकि उसे डर था कि उसके पंख उड़ते समय उसका समर्थन नहीं करेंगे। साथ ही उनके भाई बहन जो उनसे छोटे थे और उनके पंख छोटे होने के बावजूद भी वो निडर होकर के खुली हवा में उड़ने का उन्होंने संकल्प लिया। इसके विपरीत वो युवा पक्षी अर्थात Seagull अपने पंखों पर अविश्वास के कारण वो डुबकी लगाने का साहस नहीं जुटा सका। उड़ने की उसने कोशिश करते हुए जब भी वो कगार के सामने आता और वो डर करके फिर वापस चला जाता। उसके माता-पिता उसे लगातार डरते और धमकाते रहे कि जब तक वो उड़ नहीं जाएगा तब तक उसको भूखे अकेला ही रहना पड़ेगा, लेकिन उसकी सारी कोशिशें बेकार गई। वह बस अपने माता-पिता को, अपने भाई-बहनों को लहरों को पार करना, मछली के लिए गोता लगाना, हवा में उड़ते रहना, ये सब सिखाते हुए सिर्फ देखता रहता था। लेकिन आखिरकार एक दिन ऐसा आता है कि जब उसका पूरा परिवार एक पठार पर, सामने वाले पठार पर चला जाता है और वहीं से उसकी कायरता के लिए ताना मारना शुरू कर देता है। जैसे जैसे ही सूरज की किरणें उसके किनारे पर चमक रही थी, वह गर्मी महसूस कर रहा था और पिछली रात से वो भूखे मर रहा था। जब युवा पक्षी ने अपनी माँ से कुछ खाने के लिए विनती की, तब उसकी माँ ने जल्दी से मछली के एक टुकड़ा उठाया और उसके पास उड़ करके आई और वो खुशी से चिल्लाया। लेकिन आते टाइम ही उसकी माँ जैसे उसके पास पहुँचती है वो रुक जाती है और वो भूख से इतना व्याकुल हो चुका होता है कि उत्सुकता के कारण वो झुक गया और मछली पर वो कूद पड़ा। अचानक से वह बाहर की ओर खुली जगह में गिर गया और एक भयानक सा डर उसे पकड़ लिया, क्योंकि उसे लग रहा था कि वो नीचे गिर रहा है। अगले ही पल उसने महसूस किया कि उसके पंख जो हैं बाहर की ओर फैले हुए हैं और वो निडर होकर उड़ने में सक्षम है। अंततः युवा Seagull ने अपनी पहली उड़ान भरी और उड़ान भरने के साथ-साथ लहरों के माध्यम से स्किम किया और अपने भाई बहनों के साथ वहाँ पर उसने समुद्र में गोता भी लगाया। तो आइए देखते हैं हम इस कहानी को डिटेल में।
The young seagull was alone on his ledge. Ledge इसका मीन्स होता है किसी पठार या चट्टान का किनारा भाग, मीन्स की फलक, शिला फलक। The young Seagull, वो छोटा सा Seagull, Seagull एक समुद्री पक्षी होता है, वो छोटा सा seagull was alone on his ledge, वह अपने शिला फलक पर अकेला था। His two brothers and his sister had already flown away the day before. His two brothers, उसके दो भाई और उसकी sister had already flown away, वो उड़ चुके थे the day before, एक दिन पहले वो लोग उड़ गए थे, मीन्स कि उससे एक दिन पहले उड़ना सीख लिए थे। He had been afraid to fly with them, वह उनके साथ उड़ने में डर रहा था। Somehow when he had taken a little run forward to the brink of the ledge and attempted to flap his wings, he became afraid. Brink means होता है किनारा, अटेम्प्टेड मीन्स होता है कोशिश करना, विंग्स मीन्स पंख। समहाउ कैसे भी, या जैसे तैसे, when he had taken a little run, वो थोड़ा दौड़ करके आया, फॉरवर्ड टू द ब्रिंक, किनारे पर दौड़ करके आया, ऑफ the लेज, शिला फलक के किनारे पर थोड़ा दौड़ करके आया, एंड अटेम्प्टेड और कोशिश की, टू फ्लैप फड़फड़ाने की, his wings अपने पंखों को, कि वो उड़ान भर सके। ही बिकेम अफ्रेड और आखिरकार वो डर गया। The great expanse of sea stretched down beneath and it was such a long way down, miles down. Expanse means होता विशाल, सी मीन्स समुद्र, स्ट्रेच मीन्स होता फैला हुआ, बीनीथ मीन्स नीचे। जैसे वो दौड़ करके आता तो वो देखता था स्ट्रेच डाउन बीनीथ, अपने नीचे फैला हुआ, a great expanse of sea, समुद्र का विशाल, and it was such a long way down, और ये इतना ज़्यादा लंबा था, माइल्स डाउन, मीलों दूर तक फैला हुआ था। मीन्स कि इतने दूर तक समुद्र फैला हुआ जब देखता था तो वो डर जाता था। He felt certain that his wings would never support him, उसने महसूस किया कि उसके जो विंग्स हैं, उसके जो पंख हैं, उसको कभी भी सपोर्ट नहीं करेंगे, मीन्स उसका समर्थन नहीं करेंगे। So he bent his head and ran away back to the little hole under the ledge where he slept at night. इसलिए ही बेंट his head, वो अपने सिर को झुका लेता था, एंड रैन अवे बैक, और वो वापस आ जाता था, टू द लिटिल होल, उस छोटे से होल में, under the ledge where he slept at night, उस छोटे से छो-, होल में वापस चला जाता था जो लेज के नीचे बना था और जहाँ पर वो रात में सोता था। Even when such each of his brothers and his sisters whose wings were far shorter than his own ran to the brink, flapped their wings and flew away, he failed to muster up courage to take that plunge which appeared to him so desperate.
फ्लैप्ड मीन्स होता है फड़फड़ाया। मस्टर अप इसका मीन्स होता है इकट्ठा करना, कलेक्ट करना, गैदर करना। करेज मीन्स होता है साहस। प्लंग, प्लंज मीन्स होता है डुबकी लगाना या गोते लगाना। डिस्परेट इसका मीन्स होता है हताश, निराश होना। Even when each of his brother, यहाँ तक कि उसके प्रत्येक भाई और उसकी छोटी सी बहन, whose wings were far shorter than his own, उसके पंख की अपेक्षा उनके भाई बहनों के जो पंख थे वो छोटे थे, लेकिन वो रैन टू द ब्रिंक, वो किनारे पर दौड़ के आए, फ्लैप्ड देयर विंग्स, अपने पंखों को फड़फड़ाया, एंड फ्लू अवे, और वो उड़ गए। He failed to muster up courage to take, लेकिन वो साहस जुटाने में या साहस इकट्ठा करने में वो फेल हो गया, असमर्थ रहा। That plunge which appear to him so desperate, कि जो उसके पंख हैं वो उसका साथ नहीं दे पाएंगे, इसलिए वो डर जाता था। His father and mother had come around, उसके माता और पिता उसके पास आए। Calling to him shrilly, upbraiding him, threatening to let him starve on his ledge unless he flew away. Shrilly means होता है चीखना, तेज पतली सी आवाज़ में, तीखी आवाज़ होती है। अपब्रेडिंग, अपब्रेडिंग मीन्स होता है डांटना, स्कॉल्ड करना। थ्रेटनिंग मीन्स होता है धमकी देना। स्टार्व मीन्स होता है भूखे मरना या भूखमरी। उसके माता पिता उसके पास आए और वो तीखी पतली आवाज़ में उसे चिल्लाने लगे, अपब्रेडिंग, उसको धमकी भी दिए, डांटे और उसे कहा to let him starve on his ledge unless he flew हो गए, अगर वो उड़ के नहीं जाता है तो वो उसको वहीं पर भूखों मरने के लिए छोड़ देंगे। But for the life of him he could not move, लेकिन वो अपनी जान बचाने के खातिर वो वहाँ से नहीं हिला। That was twenty four hours ago, ये घटना जो है वो चौबीस घंटे पहले की बात हुई थी, लेकिन अब की बात की जाए सिंस then, तब से nobody has come near him, कोई भी उसके पास नहीं आया। The day before all day long he had watched his parents flying about with his brothers and sister, perfecting them in the art of flight, teaching them how to skim the waves and how to dive for fish. The day before, एक दिन पहले, ऑल डे लॉन्ग, सारा दिन, मीन्स कि एक दिन के पहले जो पूरा दिन था, उसने he had watched his parents, उसने अपने माता पिता को देखा, flying about with his brothers and sister, अपने भाई और बहनों के साथ उड़ते हुए देखा।
Perfecting them in the art of flight, और वो उसको उड़ने की कला में उसको निपुण कर रहे थे, मीन्स उसको परफेक्ट बना रहे थे। टीचिंग देम, और उनको ये सिखा रहे थे how to skim the waves, लहरों पर कैसे मंडराया जाता है या उसको टच किया जाता है, कैसे उस पर तैरा जाता है। And how to dive for fish, और मछली को पकड़ने के लिए डुबकी कैसे लगाई जाती है, ये चीज़ें उसको सिखा रहे थे। और ये इधर डरा सहमा सा उनको खाली देखे जा रहा था। He had in fact seen his older brother catch his first herring and devour it standing on a rock while his parents circled around raising a proud cackle. Herring एक प्रकार की समुद्री मछली होती है छोटी सी। डिवोर, डिवोर मीन्स होता है लगभग मीन्स की निकल जाना। रॉक मीन्स चट्टान, सर्कल मीन्स घेरा बना लेना, रेजिंग मीन्स होता है उठाए हुए, प्राउड मीन्स होता है गर्व के साथ, केकल मीन्स होता है आवाज़ करना, उसकी जो काँव काँव करना या उनकी जो आवाज़ होती है उसी को। He had in fact seen his older brother, और उसने अपने बड़े भाई को देखा, catch his first herring and devour it, और ये देखा कि वो उसका जो बड़ा भाई था वो हेरिंग एक मछली थी उसको वो पकड़ करके निगल गया था या निगल रहा था। स्टैंडिंग ऑन ए रॉक, एक चट्टान पे खड़े होकर के वो वहीं पर मछली को निगल रहा था। वाइल हिज पेरेंट्स, और जबकि उसके जो पेरेंट्स थे सर्किल अराउंड, उसके चारों तरफ घेर लिए थे। रेजिंग अ प्राउड कैकल, गर्व के साथ वो अपनी गर्दन उठाए हुए कैकल कैकल कर रहे थे, काँव काँव की आवाज़ कर रहे थे, मीन्स कि अपने बच्चे की वो प्रशंसा कर रहे थे। And all the morning the whole family had walked about on the big plateau midway down the opposite cliff, taunting him with his cowardice. Plateau means होता है पठार, क्लिफ मीन्स चट्टान, अपोजिट मीन्स होता है सामने एक साइड में या विपरीत दिशा में, टॉन्टिंग इसका मीन्स होता है ताने मारना, खिल्ली उड़ाना, मजाक उड़ाना उसका, क्वाडिस मीन्स होता है कायरता। एंड ऑल द मॉर्निंग, और पूरी सुबह, द होल फैमिली, उसका जो पूरा परिवार था, had walked about on the big plateau midway down the opposite cliff, जो सामने के साइड में जो चट्टान थी उसके सामने एक पठार था, उस पर चट्टान पे पठार था और उसके बीच में उसकी जो फैमिली थी वो वॉक कर रही थी, वो वहीं घूम रही थी और साथ ही taunting him with his cowardice, और उसकी कायरता के वो ताने मार रहे थे, वो लोग उसका वहीं से मजाक उड़ा रहे थे।
The sun was now ascending the sky, blazing on his ledge that faced the south. अब दिन का टाइम था तो सूर्य जो था was now ascending the day, sorry the sky, आसमान में जो सूर्य था वो ऊपर चढ़ रहा था, ब्लेजिंग और चमक रहा था, ऑन his लेज, उसके मीन्स की जो सूर्य की जो धूप थी उसके लेज पे, उसके शिलाफलक पर आ रही थी। That face the south, और शिलाफलक का जो फेस था, जो उसका मुख था शिला फेस का, शिलाफलक का, वो दक्षिण साइड में था। जब दक्षिण साइड में हो और धूप जब दोपहर का टाइम आता है तो डायरेक्ट पड़ती है। He felt the heat because he had not eaten since the previous night fall. उसने गर्मी महसूस की because क्योंकि he had not eaten since for the previous night fall, जब से पिछली शाम से, मीन्स की पिछली रात जब से घटित हुई, मीन्स की जब से शाम के टाइम से ही उसने कुछ नहीं खाया था। He stepped slowly out to the brink of the ledge, वो धीरे धीरे कदमों से लेज के किनारे आया, शिलाफलक के किनारे आया। And standing on one leg with the other leg hidden under his wing, उसने अपने दूसरे पैर को अपने पंखों में छुपा लिया और एक पैर पे खड़ा हुआ। ही क्लोज्ड वन आइज, उसने अपनी एक आंख बंद कर ली। Then the other, और तब दूसरी। ये देख सकते हैं ये शिलाफलक का भाग है इस साइड का, ये किनारा हो गया और इसका ये किनारा यहाँ पर। ये बेचारा छोटा सा Seagull डर रहा था। और दूसरी आंख जो थी, and pretended to be falling asleep. Pretended means होता है बहाना बनाना। और दूसरी आंख जो थी वो उसने एक आंख तो बंद कर लिया और दूसरी आंख से ऐसा बहाना बना लगा जैसे वो सोने वाला हो, मीन्स कि सोने का नाटक करने लगा। Still they took no notice of him, जब वो बहाना बना रहा था फिर भी उसके माता पिता ने, उसके भाई बहन ने उसकी तरफ ध्यान नहीं दिया। He saw his two brothers and his sister lying on the plateau dozing with their heads sunk into their necks. Dozing means होता है झपकी लेना, खाना खाने के बाद जैसे नींद आती है। संक मीन्स होता है डुबोए हुए या अंदर रखे हुए, नेक मीन्स होता है गर्दन। उसने देखा कि उसके जो भाई थे दोनों और उसकी जो बहन थी, लाइंग ऑन द प्लेटो, पठार पर वो लेटे हुए थे, dozing with their heads in sunk into their necks, अपनी गर्दन में वो अपना सिर छुपाए हुए थे, मीन्स की झुकाए हुए, और वहीं पर वो पठार पर लेटे हुए थे और वो झपकी ले रहे थे, मीन्स की नींद ले रहे थे हल्की सी। His father was preening the feathers on his white back. Preening means होता है संवारना।
और उसके जो पिता थे, उसके जो वाइट पीठ थी उनके पिता की, Seagull जो पक्षी होता है वाइट कलर का होता है, तो वो अपने पीठ पे जो फीदर थे, जो पंख थे, उनको वो अपनी चोंच से संवार रहा था, मीन्स उनको सही कर रहा था। जैसे पानी, बारिश में या पानी में भीग जाते हैं तो पंख चिपक जाते हैं, तो उसको वो संवार रहा था। Only his mother was looking at him, सिर्फ उसकी माँ जो थी उसकी तरफ वो देख रही थी। She was standing on a little high hump on the plateau. Hump means होता है उठा हुआ भाग या कुबड़ कहते हैं उसे तो, लेकिन यहाँ पर पठार का उठा हुआ भाग। उसकी माँ जो थी वो पठार का एक उठा, उठा हुआ भाग था, एक चट्टान टाइप की थी, उसी पर वो खड़ी थी। Her white breast thrust forward, और उसका जो छाती थी, जो ब्रेस्ट था, वो सामने की ओर निकला हुआ था। Now and again she tore at a piece of fish that lay at her feet and then scraped each side of her beak on the rock. Scrape, इसका मीन्स होता है रगड़ करके साफ करना। बीक मीन्स चोंच। Now and again, कभी कभी, सी टोर, वो फाड़ रही थी, अ पीस ऑफ फिश, एक मछली का टुकड़ा था और उसी को फाड़ रही थी। दैट ले, जो पड़ा हुआ था, एट हर फीट, उसके पैरों के पास जो पड़ा हुआ था उसी को वो फाड़ रही थी। And then scraped each side of her beak, और अपनी चोंच की, जो उसकी बीक थी उसकी चोंच की, चोंच को दोनों साइड से वो रगड़ भी रही थी पास में वही, ऑन the rock, चट्टान पे वो उसको रगड़ रही थी, मीन्स उसको साफ कर रही थी। The sight of the food maddened him, वो भोजन का जो दृश्य था वो उसको देख करके वो बिल्कुल पागल सा हुआ जा रहा था, मीन्स की भोजन के दृश्य ने उसे पागल बना दिया। How he loved to tear food that way, scraping his beak now and again to whet it. Whet इसका मीन्स होता है रगड़ करके साफ करना या धारदार बनाना, नुकीला करना। हाउ किस प्रकार से, मीन्स कितना, he loved to tear food, कि वो भोजन को फाड़ना कितना प्रेम करता है, मीन्स कि उसको बहुत पसंद है। That way, उस तरीके से, जिस तरीके से उसकी माँ मछली को फाड़ रही थी उस तरीके से उसको, उसको भी भोजन को फाड़ना बहुत ही पसंद था। स्क्रैपिंग हिज बीक्स, अपनी चोंच को रगड़ करके साफ करना। Now and again to whet it, और कभी कभी उसमें धार करना, मीन्स उसको तेज करना, वो चीज़ें उसको बहुत पसंद थी।
जब उसने देखा तो अब उसके अंदर रहा नहीं गया, भूख व्याकुल हो जा रहा था। Ga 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 he cried begging her to bring him some food. और वो गा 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 करके वो चिल्लाया, मीन्स कि उसकी आवाज़ थी तो चिल्लाया, बेगिंग हर उससे मांगा, मीन्स अपनी माँ से मांगा, to bring him some food कि उसके लिए कुछ भोजन लाए। Gaw col ah she screamed back derisively. इसका मीन्स होता है मजाक उड़ाना या व्यंग करना। तो उसकी माँ जो थी उसका मजाक उड़ाने के लिए वो भी उसी भाषा में बोल गई, गाव कोल आ। But he kept calling plaintively and after a minute or so he uttered a joyful scream. Plaintively इसका मीन्स होता है दयापूर्वक या दुखीपूर्वक, दीनता से या करुणा से। जॉयफुल स्क्रीम एक खुशी, खुशी भरी चहक। But he kept calling plaintively, लेकिन वो दुखी पूर्वक या दीनतापूर्वक उस अपनी माँ को पुकारता रहा, चिल्लाता रहा। एंड आफ्टर ए मिनट, और एक मिनट के बाद, और so he uttered a joyful scream, और वो खुशी से चहक उठा, चिल्ला उठा। His mother has picked up a piece of the fish and was flying across to him with it. उसकी माँ ने मछली का एक टुकड़ा उठाया और उसकी तरफ वो उड़ चली। He leaned out, वो झुका हुआ था। ये देख सकते हैं आप, ये उसकी माँ आ रही सामने से और ये सामने बेचारा किनारे पे झुका हुआ है, भूख के मारे व्याकुल था। वो झुका हुआ था ईगरली, बहुत ही उत्सुकता के साथ, tapping the rocks with his feet, और अपने पैरों से रॉक पे, चट्टान पे टैपिंग कर रहा था, मीन्स उस पर पटक रहा था। जैसे आपने देखा होगा घोड़े जो होते हैं रेस करने के लिए पैरों को पटकते हैं ज़मीन पे, बिल्कुल उसी तरीके से वो पटक रहा था। Trying to get nearer to her as she flew across, जैसे वो उसकी तरफ उड़ करके आ रही थी, वो कोशिश कर रहा था कितनी जल्दी झपट्टा मार करके वो उसके नज़दीक पहुंच जाए। But when she was just opposite to him she halted her wings motionless, the piece of fish in her beak almost within reach of his beak. Motionless गतिहीन हो जाना, अपोजिट सामने, हाल्टेड मीन्स होता है रुक जाना।
But when she was just opposite to him, जैसे ही उसके माँ उसके बिल्कुल नज़दीक आई, शी हाल्टेड, वो रुक गई। हर विंग्स मोशनलेस, मीन्स अपने पंखों को रोक करके वो रुक गई। The piece of fish in her beak almost within reach of his beak, और मछली का टुकड़ा जब उसके चोंच पर बिल्कुल पहुँचते पहुँचते रहा, तब उसी उसकी माँ जो थी अपने पंखों को हिलाना बंद कर दी और वो वहीं पर रुक गई। मीन्स कि जस्ट अपोजिट में उसके सामने रुक गई थी वो। He waited a moment in surprise, wondering why she did not come nearer, and then, maddened by hunger, he dived at the fish. He waited a moment in surprise, और वो आश्चर्य से एक मिनट तक इंतजार करता, एक क्षण तक इंतजार करता रहा। वांडरिंग, आश्चर्य उसको यह हुआ, why she did not come nearer, कि उसकी माँ उसके नज़दीक क्यों नहीं आई। एंड then, और तब, मैडन बाई हंगर, और भूख से इतना व्याकुल हो चुका था, इतना पागल हो गया था, ही dived at the fish, और उसने मछली पर गोता लगा दिया, झपट्टा मार दिया। With a loud scream he fell outward and downward into space, और एक तेज चीख के साथ, लाउड स्क्रीम के साथ, इतने तेज आवाज़ निकली, he fell outwards and downwards into space, और वो आउटवर्ड्स बाहर की तरफ एंड डाउनवर्ड्स और नीचे की तरफ वो गिर पड़ा, क्योंकि वो बिल्कुल शिलाफलक एकदम किनारे भाग पे खड़ा था, इसलिए वो डर गया, ओ सॉरी गिर गया वहाँ पर से। Then a monstrous terror seized him and his heart stood still. Then a monstrous terror, एक भयानक सा डर ने उसको सीज कर दिया, उसको जकड़ लिया। And his heart stood still, और उसके हृदय की जो धड़कनें थी वो बंद हो गई, वो इतना ज़्यादा डर गया। The next moment he felt his wings spread outwards, और अगले ही क्षण उसको लगा कि उसके जो पंख हैं वो फैले हुए हैं, खुले हुए हैं। The wind rushed against the breast feathers, और जो हवा है उसके ब्रीस्ट फीदर, जो उसके सीने पर, जो उसके छाती पर जो पंख हैं उसके विपरीत वो हवा लग रही थी, उसको टच कर रही थी। देन अंडर हिज स्टमच, और उसके बाद हवा जो है उसके पेट पर, पेट के नीचे, एंड अगेंस्ट हिज विंग्स, और उसके जो खुले हुए पंख थे उस पर हवा जो थी टकरा रही थी। He could feel the tips of his wings cutting through the air, और वो हवा में कटिंग करना मीन्स की तिरछे उड़ना वो सीख गया था कुछ।
He was not falling headlong now, और वह अब सिर के बल नहीं गिर रहा था। हेडलॉन्ग मीन्स होता है सिर के बल गिरना। He was soaring gradually downwards and outwards. Soaring means होता है उड़ना, ग्रेजुअली मीन्स होता है धीरे धीरे, और वो धीरे धीरे डाउनवर्ड्स नीचे एंड आउटवर्ड्स और बाहर की ओर उड़ रहा था। He was no longer afraid, अब उसे डर नहीं लग रहा था। He just felt a bit dizzy, उसका थोड़ा सा चर, सर चकराने लगा। डिजी मीन्स होता है चक्कर आना। Then he flapped his wings once and he soared upwards, और एक बार फिर से उसने अपने पंखों फड़फड़ाया और फिर वो ऊपर की ओर उड़ चला। गा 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 call a his mother soared past him, her wings making a loud noise. जब वो ऊपर की ओर उड़ चला तो उसकी माँ जो थी वो सूप्ड मीन्स होता है पीछे आना, उसकी माँ भी उसके पीछे पीछे उड़ चली, उसका पीछा करते हुए वो भी चाह चाह रही थी खुशी के मारे गा गा गो को आ, मीन्स के अपनी भाषा में वो आवाज़ करते हुए उसकी माँ भी उसके पीछे पीछे तेज शोर करती हुई वो भी निकल पड़ी। He answered her with another scream, तब उसने अपनी माँ को एक चीख करके तेज आवाज़ में उसने उत्तर दिया। Then his feather flew over him screaming. Then his father, तब उसके जो पिता थे, फ्लू ओवर हिम स्क्रीमिंग, वो भी चहचहाते हुए या आवाज़ करते हुए वो भी वहाँ पर आ गए। He saw his two brothers and his sister flying around him, curveting and banking and soaring and diving. Curveting इसका मीन्स होता है घोड़े जैसे छलांग लगाना या दौड़ना। ही सा, तब उसने देखा कि उसके दो, दोनों भाई और उसकी जो बहन थे फ्लाइंग अराउंड हिम, उसके आसपास उड़ने वो भी आ गए, करवेटिंग घोड़े तरीके से छलांग लगा करके, and banking and soaring and diving, और उड़ते हुए, बैंकिंग तिरछा ऊपर उड़ते हुए, एंड डाइविंग गोते लगाते हुए वो लोग भी उसके आसपास आ गए। Then he completely forgot that he had not always been able to fly, और तब वो पूरी तरीके से भूल गया कि वो कभी उड़ नहीं सकता था। मीन्स कि उसके अंदर जो डर बड़ा था कि वो ज़िंदगी में कभी उड़ नहीं पाएगा, वो पूरी तरीके से उसके अंदर से निकल चुका था। And commanded himself to dive and soar and curve shrieking shrilly, और वह तेज चीख आवाज़ करता हुआ आगे की ओर उछाल भरने और डुबकी लगाने लगा।
He was near the sea now, flying straight over it, facing straight out over the ocean. Ocean means होता है सागर, स्ट्रेट मीन्स होता है सीधा। He saw, sorry, he was near the sea now, अब वो समुद्र के आसपास था। Flying straight over it, बिल्कुल समुद्र के ऊपर से वो उड़ रहा था उस टाइम पे। Facing straight out over the ocean, ocean means होता है सागर, और वो सागर के बिल्कुल ऊपर उड़ रहा था, उसको फेस कर रहा था, मीन्स कि उसके जस्ट सामने से वो उड़ रहा था। He saw a vast green sea beneath him. Vast means होता है विशाल। ही सा, उसने देखा, a vast green sea beneath him, उसने अपने नीचे एक हरे रंग का बहुत विशाल सागर देखा, समुद्र देखा। With little ridges moving over it, और उस पर छोटी छोटी लहरें, रिजेस मीन्स होता है लहरें, वो उमड़ रही थी उस पर। And he turn his beak sideways and cawed amusedly, और वो अम्यूज्डली मीन्स होता है प्रसन्नतापूर्वक, और उसने अपनी चोंच को अलग कर लिया, साइड वे कर लिया, अलग घुमाया, और वो खुशीपूर्वक वो काँव काँव करने लगा, मीन्स कि अपनी आवाज़ में वो चिल्लाने लगा। His parents and his brothers and sisters had landed on this green flooring ahead of him. उसके पेरेंट्स, उसके माता पिता, एंड हिज ब्रदर्स, उसके भाई, एंड सिस्टर, उसकी बहन, हैड लैंडेड, वो उतर चुके थे, on this green flooring ahead of him, जो सतह जो इसके सामने थे वो हरे रंग की, उस पर ऑलरेडी वो लोग उतर चुके थे। They were beckoning to him calling shrilly. Beckoning में होता पुकारना या बुलाना, और उसको वो चीख करके, चिल्ला करके वो उसको अपनी तरफ वो बुला रहे थे। They sorry he dropped his legs to stand on the green sea, उसने अपने एक पैर को नीचे किया खड़ा करने के लिए, मीन्स कि ग्रीन सी पे, हरे रंग के सागर पे उसने अपना पैर रखा ताकि वो खड़ा हो सके। His legs sank into it, और उसका पैर उसमें डूब गया। He screamed with fright and attempted to rise again flapping his wings. वो चिल्लाया, स्क्रीम, चिल्लाया, विथ फ्राइट, डर के मारे वो चिल्लाया, एंड अटेम्प्टेड, और फिर कोशिश की, टू राइज अगेन, दोबारा उठने की, फ्लैपिंग हिज विंग्स, अपने पंखों को फड़फड़ा करके फिर से दोबारा उठने की उसने कोशिश की। But he was tired and weak with hunger, लेकिन वह भूख और कमज़ोर की वजह से वो थक गया था। And he could not rise, और वो नहीं उठ सका।
एक्सहॉटेड मीन्स होता है थका हुआ। बाय the strange exercise, इस अजीब सी एक्सरसाइज और भूख तथा कमज़ोर होने की वजह से वो इतना थक गया था कि वो दोबारा उठ नहीं सका। His feet sank into the green sea, उसके जो पैर थे उस हरे सागर में डूब गए। And then his belly touch it, और उसका जो पेट था पानी से टच कर गया। And he sank no farther, लेकिन वो डूबा नहीं था, मीन्स की आधा, मीन्स की ज़्यादा वो डूबा नहीं। He was floating on it, और वह उस पर तैरने लगा। And around him his family was screaming, praising him and their beaks were offering him scrap of dog fish. और तब जब उस पर वो तैरने लगा तब उसके फैमिली उसके पास आ गई। वाज स्क्रीमिंग, चिल्लाते हुए, चहकते हुए, प्रेजिंग, उसकी प्रशंसा कर रहे थे। एंड their beaks, और उनकी चोंच में वो उसको ऑफर कर रहे थे, मीन्स कि उसको प्रदान कर रहे थे। Scrap of a dog fish, एक मछली होती है और वो अपनी चोंचों में डॉग फिश, एक डॉग मछली के टुकड़े को उसको भेंट स्वरूप दे रहे थे। He had made this first flight, इस तरीके से उसने अपने जीवन की पहली उड़ान भरी। अंततः हम ये कह सकते हैं कि जो कहानी है हमें सिखाती है कि डर पर काबू पाने के लिए आंतरिक शक्ति और दृढ़ संकल्प आवश्यक है। कठिन परिस्थितियों का सामना करने का साहस रखने से हमें अपने जीवन में जटिल परिस्थितियों से उबरने में मदद मिलती है। तो दोस्तों, इसी के साथ आपका ये प्रेरणादायक चैप्टर या अध्याय समाप्त हुआ। इस चैप्टर में हमने कठिन वर्ड और साथ में इसका एक्सप्लेनेशन देखा और हमें उम्मीद है कि आप इस चैप्टर से बहुत ही प्रेरित हुए होंगे और अपने जीवन में जितने भी लक्ष्य हैं उनको पाने की पूरी तरीके से कोशिश करेंगे। तो I hope आप सबको वीडियो पसंद आई होगी। तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you for watching.